सावधान हो जाइए, घर से बाहर निकलने से पहले आपकी और मुश्किल बढ़ने वाली है, क्योंकि मौसम की मार और सितम ढाते हुए दिखाई पड़ रही है। ठिठुरन और बढ़ेगी, पारा तीन डिग्री तक नीचे गिरेगा। मौसम विभाग ने जो अनुमान लगाया है, इसके अनुसार patna सहित पूरे प्रदेश के अंदर ठंड से फिलहाल लोगों को राहत मिलते हुए नहीं दिखाई देगी। आपको बता दें कि patna में जो कनकनी है वो फिलहाल बनी रहेगी, इससे लोगों को कोई राहत नहीं मिलेगा। 24 जनवरी तक कोल्ड डे को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। छोटे बच्चों को घर में आप संभाल कर रखिए, ये विशेष निर्देश दिया गया है। 24 के बाद ही मौसम में कुछ सुधार होने की उम्मीदें लगाई गई है। बिहार में कनकनी बढ़ने की वजह से राज्य में वायुमंडल के सबसे निचले स्तर पर क्षोभमंडल में बर्फीली पछुआ और उत्तर पछुआ हवा ने घना कुहासा ला दिया है। जमुई के सिकंदरा में 12.4 एम एम बारिश हुई। नवादा में वारसलीगंज में 3.4, जमुई तीन और शेखपुरा में एक एम एम बारिश हुई। बारिश से इन इलाके में न्यूनतम तापमान में 11 डिग्री सेल्सियस तक जो है ठंड बढ़ी हुई है। जो तापमान नापा गया इससे जो मौसम विभाग का जो अलर्ट है वो सीधे तौर पर चेतावनी वाला है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि पश्चिम विक्षोभ के बार बार आने की संभावना के कारण इस साल पिछले वर्ष के मुकाबले कोल्ड डे अधिक रहेगा। अगले 24 घंटे में न्यूनतम तापमान में कोई बदलाव नहीं होगा, लेकिन उसके बाद अगले पाँच दिनों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की और गिरावट हो सकती है। patna समेत राज्य के कई हिस्से में घना कोहरा तो कई मध्य इलाके में मध्य स्तर पर कोहरा छाया रहेगा। 19 से 20 जनवरी को राज्य के कई भागों में कोल्ड डे, जबकि 21 और 22 जनवरी को सीवियर कोल्ड डे होने की उम्मीद जताई गई है। आपको बता दें कि इस बार फिर से फारबिसगंज दूसरे दिन भी सबसे ज़्यादा ठंड वाला जिला बन के आया। वहीं जमुई और नवादा में शेखपुरा में जिस तरीके से बारिश हुई, वहां भी ठंड ने प्रचंड दस्तक दी है। गुरुवार को patna का अधिकतम तापमान तेरह दशमलव सात डिग्री रहा और न्यूनतम दस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। गया का अधिकतम पारा चौदह दशमलव दो और न्यूनतम पारा ग्यारह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रहा। खास बात यह रहा कि patna और गया के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में मात्र तीन डिग्री का ही अंतर रहा। इस वजह से ठंड ज़्यादा महसूस की गई। patna, पूर्णिया और गुरुवार को सीवियर कोल्ड डे की चपेट में रहा। दूसरी ओर फारबिसगंज लगातार दूसरे दिन भी सर्द रहा। गुरुवार को यहाँ न्यूनतम तापमान सात डिग्री और मोतिहारी का भी न्यूनतम तापमान सात डिग्री ही बना रहा।
इस कारण कई जो ट्रेन है वो चार से पाँच घंटा लेट चल रही है तो कई फ्लाइट रद्द रही। आज भी उम्मीदें इसी प्रकार से जताई जा रही है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो। आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.